गुडियों निम्, मैं से अनस मौरिया, आप सभी का में चल रहा है सम्सक्राइब सागत करता हूँ आलोग पड़े हैं परजेंट कांटिनवस्टेंस यानि वर्तमान जारी कार अगर इसका पहचान की बात करें तो जब वाक के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं यानि क्रिया जारी है जब किरिया जारी है तो ऐसे वाक्यों को हम लोग पर्जेंट कांटिनिवस टेंस में रखते हैं वहीं बात करते हैं अगर रहा था रही थी रहे थे यह यानि पास्टेंस में कोई किरिया जारी थी तो वह पास्ट कांटिनिवस कह जाता है और रहा होगी रही होगी रहे होंग यह जब वाक्य के अंत में आता है तो पर्जेंट काटी रिवस्टेंस का वह वाक्य होता है, ठीक है, यानि अगर क्रिया जारी है, रहा है, रहे है, ठीक है, ऐसे आए, यानि क्रिया वर्तमान में जारी रहे, तो इसलिए इसको कहा जाता है वर्तमान जारी काल, यानि वाक्य क के अंत में अंत में वाक्य के अंत में क्या आएगा रहा है रहा है रही है रहे हैं ऐसे रहे हूँ ऐसे आजाए ठीक है यानि अगर वाक्य के अंत में रहा है रही है रहे है अगर आ है तो वह पर जंट कांटिनिवस ट्रेंस का वाग होगा ठीक है यानि इस ट्रेंस का वह वाग होगा तो यह इसका पहचान था इस ट्रेंस का हल्पिंग वर्व का बात करें यानि सहाय क्रिया का तो इसका सहाय क्रिया होता है helping word helping helping word helping word इसका होता है इज एम आर ठीक है इज एम आर ये इसका helping word होता है अब helping word का बात करें तो एक कौन सा helping word किसके साथ लगता है ये जानना जरूरी है ही सी इट यानि ही इसी इट तथा एग वचन करता होगे साथ हम लोग इसका ह 10 का इस्तेमाल करेंगे I के सार्यीन का करेंगे P बाकि जितने भी बहुपचन करता हैं वचन करता है यूवी दे यूवी दे तथा बहुपचन करता हों के साथ हम लोग क्या करेंगे आर का इस्तमाल करेंगे तो बास समझ में आया अगर he see eat तथा एक वचन है एक वचन करता है तो इच का इस्तमाल I के साथ M का इस्तमाल बाकि जितने भी u v d दे बहु वचन करता बचेंगे उनके साथ और का इस्तमाल हम लोग करेंगे ठीक है तो ये था इसका पहचार अब अगर हम लोग इसके संटेंस का इसका भी चार भाग होता है लेकिन सिंपल संटेंस निगेटिव संटेंस इंट्रोगेटिव निगेटिव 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 निगे सब दो सब दोर सब्स्क किलों कि मैं सद हआल रहा है कि सब्स्क्रेणी प्रेश सब्सक्स मतलब तो सब्सक्रण क्या करते हैं यह तमने उपर ही बता दिया था तो एसे वाक्यों को सिंपल संटेंस में उस वक्त को रखते हैं अगर इसका रूल का बात किया जाए जाए तो रूल इसका हो जाएगा सबसे पहले करेंगे अगर एक बुचल है तो इसका आई है तो आहम का और वह वह जाना है या यूवी दे है तो उनके साथ हम लोग आरकर स्तमाल करेंगे और उसके बात क्रिया की फर्स्ट फाम में आई एंजी लगाएंगे फिर अब्जेक्ट फिर अधरवर्ड ये इसका रून टिक है अब अगर एक्जामपल का बात यानि क्रिया जारी यहां पर देखिए खेलने का क्रिया जारी है तो ऐसे वाक्यों को लोग परजंट कांटिनिवर स्टेंस के सिंपल संटेंस में रखते हैं अगर मालेते हैं मैं खेले नहीं रहा हूं वहां पर क्रिया जारी है लेकिन नहीं है ठीक है तो इसे वीज़े से negative sentence में रकेंगे, अगर उसमें प्रशन आ जाए, तुम क्यों खेल रहा हूँ, क्रिया तो जारी है है लेकिन प्रश्ण किया गया है, इसलिए उसे interrogative sentence में रखेंगे, ऐसे तुम खेल क्यों नहीं रहे हो, याई प्रश्ण भी आया या नहीं में भी आ, तो उससे हम लोग सब्सक्राइब करेंगे आई सबसे पहले क्या सब्जेक्ट आई आ एक साथ I am I am खेलना होता है उसमें आ जाएगा प्लेंग ठीक है रहा हूं का इस पिल मुझे जाएगा प्लेंग यानि पर्जेंट टेंस में हम लोग इस्तिमाल करते हैं पर्जेंट कांटिनियूस टेंस में हुआ ठीक है अब इसका बात और एक्वाणपल रहा है घर में है Мосका इसको सब्दियूस चैजर तो हुच आएगा रा राम राम के साथ राम एक बचाने ठीक है राम इस बाठिंग बाठिंग इन दे घर में मतलब घर में आगन होगा वहीं पर नहारा होगा तो जैसा वाक की मिली इस सबसे आपको ट्रंसलिट किया जाए और देखाज़े जैसे श्याम पढ़ रहा है कोचिंग में आप अगर ऐसे आप को भाकि मिले तो उसको ट्रंसलिट करने की यहां यह करते हैं अगर वाग के साधरने को पढ़ आज सांव में इतनक वाक के इसको ट्रंसलिट के जाने है तो हजायगा तो स्लोगी स्याम के साथ इज स्याम इज रीडिंग ठीक है पढ़ना होता है रीड उसमें आएंजी लग जाएगा रीडिंग कहां कोचिंग इंद कोचिंग इस प्रकार हम लोग वाक्कियों को टांसलेट कर सकते हैं तो इस अमार का प्रियोंग बहुत ही आसान ही से हम लोग कर सकते हैं प है हम घर साफ कर रहे हैं अगर ऐसा वाक के मिले तो इसको ट्रांसलेट करने के लिए हम लोग क्या करते हैं देखिए आपर हम हम यानी अकेले अगर एक वचन होता तो हम मैं कहते हैं लेकिन हम मतलब कुछ लोग हैं दो तीन लोग है तभी दों कहते हैं तो हम के साथ हम लोग क्या लगते हैं लगाते है रहने जाएगा वी आर घर साफ करना होता है ट्ली मैं उसके बाद आइंच हो जाएगा जीड़ेंग तर। लेट कर सकते हैं और अगर एक्जाम्पल का बात करें last example है यह और देखा झाए इसे कभी कि गीत इसको ट्रांसलेट किया जाएगा कभीर के साथ इज कभीर इज इज सुनाना होता है ठीक है टेल मिंस भी बताना या सुनाना या फिर हेर कर सकते हैं तो हेर कर सकते हैं यहां पर हेरिंग हेरिंग यह सौंड इस प्रकार रूप्रेंट्स आप लोग कैसे हैं मैं केमरमेन को आप इस दिखासा करता हूं आप लोग क्या जो वीडियो आप लोग देखते हैं वह कमेंट बॉक्स में कुछ लिखते नहीं है और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वाई और लाइक कर जिए और सेर केजिए ऐसी कैम चलता है क्या जी बताए ये वीडियो आप देख लेते हैं अब पूरा आंति तक देखने के बाद लाइक ने करते हैं ठीक है अब आप से काला यही निवैदन है कि जो चैनल को नहीं है है वो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और सेया करें सब्सक्राइब करें लाइक नहीं करेंगे तो हम लाइक कैसे आएंगे में बात तो यह ना तो चलिए ठीक है मिलते हैं कन और हपी न्यूएर का एक बार बदाए देजिए इंग लोगों को आप सभी को काला यह सम्ट्रांसलेशन पर यह सम्ट्रांसलेशन की तरफ से एपी न्यूएर चलिए ठीक हमारे तरफ से भी आप सभी को हैपी न्यूएर एक बार फिर से चलिए ठीक है मिलते हैं कर दो